वो जाके पार्लियामेंट्री कमेटी के चेयरमैन को मैनेज करते हैं और मेरी वीडियोस दिखाते हैं। वो प्रोफेसर जाके एससी कमीशन तक पहुंचते हैं और मेरे खिलाफ मेरे खिलाफ बोलते हैं वहाँ जाके कि आप इसका साथ मत दीजिए, और वो उस प्रिंसिपल का जो मनुवादी मानसिकता के प्रिंसिपल है उसका साथ देते हैं और मेरे खिलाफ साजिश करते हैं। जिनको ये फील होता था, जिनको ये लगता था कि ये लड़की एक ऐसे समाज से आई, उसके मुंह में आवाज़ है, ये डायलॉग करती है, ये बोलती है, एक नैरेटिव, एक ट्रेंड सेट कर रही है, उनको मेरे कपड़ों से दिक्कत, एक ऐसे समाज का व्यक्ति अच्छा कैसे दिख रहा है, एक ऐसे समाज का व्यक्ति अच्छी अंग्रेजी कैसे बोल रहा है, अच्छे से बात कैसे कर रहा है, उस ग्रस्त मानसिकता से पीड़ित महिला ने मेरे अगेंस्ट एक फॉर्जरी की, फ्रॉड, आप सोचिए। बट ये प्रिंसिपल और ये रजिस्ट्रार खुले आम घूम रहे हैं, खुलेआम दिल्ली विश्वविद्यालय में इंटरव्यू हो रहे हैं। ये अभी भी वो प्रिंसिपल चार्जशीट जमा होने के बावजूद जब आरोप साबित हो चुका है, अभी तक वो पोस्ट पे है, उसको सस्पेंड नहीं किया, उसको टर्मिनेट नहीं किया, रजिस्ट्रार को टर्मिनेट नहीं किया। तो मेरी अपने समाज से आप बताइए क्या अपील हो सकती है?
इस देश में आप नौकरी तो पा लेंगे अगर S C S T O B C आरक्षण से, लेकिन सम्मान के साथ नौकरी करना बहुत मुश्किल है। मेरे साथ डॉक्टर रितु हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाती थी, सम्मान के साथ पढ़ा रही थी, उसी मकरजाल में उलझा दिया गया जिसको हम लोग जातिवाद, मनुवाद, ब्राह्मणवाद कहते हैं। लेकिन डॉक्टर रितु लगातार लड़ रही हैं, लेकिन इनकी कुछ शिकायतें हैं अपने ही लोगों से, अपने ही समाज से। रितु, कहाँ तक पहुँची है आपकी लड़ाई?
सर, यहाँ तक पहुँच गई कि दो साल हो गया लड़ते लड़ते। आखिरकार ये हुआ कि अभी एफआईआर हो गया। पहले तो एफआईआर के लिए लड़ रहे थे, एक डिमांड थी शुरू से कि फेयर इन्वेस्टिगेशन हो जाए। उसके लिए क्या होता है ना कि आपकी पुलिस कभी नहीं सुनती है। जब जैसे आप पुलिस स्टेशन में जाते हैं, आप कंप्लेन करते हैं और उन्हें पता चलता है एस सी एस टी की कंप्लेन है, तो वो वैसे ही ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता है। तो वो सारे संघर्ष के बाद, जबकि मैंने समाज से बार बार दरख्वास्त करी, रिक्वेस्ट करी कि आओ मेरा सड़कों पे साथ दो, क्योंकि ये लड़ाई ऐसी है कि मैं अकेली नहीं लड़ सकती। और ये मेरी अपनी लड़ाई नहीं है इंडिविजुअल। बहुत सारे लोगों को शायद ऐसा लगा होगा कि एक अकेली लड़की अपने लिए लड़ रही है, अपनी नौकरी बचाने के लिए लड़ रही है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। अगर अपनी नौकरी बचाने के लिए लड़ती तो इस दो साल के संघर्ष में इस इस तरीके के ऑफर्स आए, इस इस तरीके की चीज़ें आई कि आपको क्या ज़रूरत है, आप शांत हो जाइए, आपको नौकरी हम दिलवा देंगे, हम आपको ले जाएंगे, आप परमानेंट हो जाएंगे, आपके अंदर तो इतनी काबिलियत है, इतनी पोटेंशियल है। लेकिन मैंने वो रास्ता नहीं चुना। मुझे लगा कि अपने एक सेल्फ रिस्पेक्ट, आत्मसम्मान को सबसे ऊपर रखना और समाज का जो सम्मान है उसको झुकने नहीं देना। उस रास्ते को चुनते चुनते दो साल हुए, उस रास्ते पे चली और दो साल के बाद आज ये सिचुएशन है कि मेरे केस में एफआईआर हुई। एफआईआर के बाद जब फेयर इन्वेस्टिगेशन हुआ, इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो जिस जातिगत भेदभाव से मुझे निकाला गया था, वो जातिगत प्रिंसिपल जिनकी आंखों में मैं खटकती थी, जिनको ये फील होता था, जिनको ये लगता था कि ये लड़की एक ऐसे समाज से आई, उसके मुंह में आवाज़ है, ये डायलॉग करती है, ये बोलती है, एक नैरेटिव, एक ट्रेंड सेट कर रही है। उनको मेरे कपड़ों से दिक्कत, एक ऐसे समाज का व्यक्ति अच्छा कैसे दिख रहा है, एक ऐसे समाज का व्यक्ति अच्छी अंग्रेजी कैसे बोल रहा है, अच्छे से बात कैसे कर रहा है, उस ग्रस्त मानसिकता से पीड़ित महिला ने मेरे अगेंस्ट एक फॉर्जरी की, फ्रॉड। आप सोचिए, आपको ये भी समझने की ज़रूरत है कि अब अनटचेबिलिटी जिसे कहते हैं ना, ये जो एक हिंदू सोसाइटी में या एक हमारे समाज में चलते हैं, अब तो जातिवाद खत्म हो चुका है, जातिवाद अब नहीं है। अब जातिवाद की जो पेडागॉजी है ना डिस्क्रिमिनेशन की, तो वो चेंज हो चुकी है और वो उससे भी खतरनाक हो चुका है। वो आपको सामने से छू कर नहीं कहेंगे कुछ, वो आपको अंदर से काटेंगे कि आप कैसे मेन स्ट्रीम में ना आए। वही मेरी इस प्रिंसिपल ने किया। इन्होंने मेरे अगेंस्ट फर्जी दस्तावेज इस्तेमाल किए, फर्जी चिट्ठी लिखी झूठी खुद ही, और झूठे 35 बच्चे मेरे अगेंस्ट आरोप लगाया, मुझे निकालने की जो साजिश करी। और वो 2 साल के बाद अब मैं प्रूव कर पाई हूँ, जब कॉलेज से आईओ ने रिकॉर्ड मांगा, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने, एससी एसटी केस में एसीपी रैंक का आईओ होता है, तो जब अब इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो मैं 2 साल से बोलती आ रही थी ये झूठ है, ये झूठ है, झूठ है, हर जगह पे जाके चिल्ला रही थी, कहीं सुनवाई नहीं हो रही थी। जब वहाँ से पता चलता है पूरे कॉलेज के अंदर वो 35 बच्चों का रिकॉर्ड नहीं है, वो 35 के 35 बच्चे कॉलेज के प्रिंसिपल लिख के दे रही है, दे चुकी है कि ये पूरे कॉलेज में 35 बच्चे नहीं है। ये जातिवाद है।
क्या लगता है सेम वही चीज़ हुआ जो अभी जम्मू कश्मीर में एक प्रोफेसर के साथ हुआ और उनको सुसाइड करना पड़ा?
एग्जैक्टली सर, ये वही चीज़ हुआ है। ये हमारे खिलाफ साजिशें रचते हैं, हमें नीचा दिखाने के लिए ये हमारे खिलाफ एक ग्रोह बनता है। ये एक्चुअली खुलेआम गुंडागर्दी होती है। इनका दिमाग चलता है किस तरीके से। वही प्रोफेसर चंद्रशेखर के साथ, मैं उन प्रोफेसर से पढ़ी हुई हूँ, अगर मैं आपको बता दूँ ये बात। हाँ जी, बेहतरीन इंसान थे, बाखूबी इंसान थे, मैं उनके घर भी गई हुई हूँ। वो बहुत ही निहायती डिसेंट मैन थे और वो प्रोफेसर एचओडी बनने वाले थे। आप ये सोचिए कि किस तरीके से आपको ऊंचे लेवल तक जाके रोकना है, और उन पे झूठा आरोप लगाया, एक गैंग बनाया, बच्चों को उनके, ये एक बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी है कि अगर आप अच्छा कपड़ा पहन रहे हैं ना, और अगर आप अच्छे से बोल रहे हैं और आपके अंदर काबिलियत है, तो जो एक तरफ के टीचर होते हैं, जिस तरीके से ये मनुवादी विचारधारा की औरत थी प्रिंसिपल, इस तरीके के जो माइंडसेट लोग यूनिवर्सिटी में बैठे हैं ना, उनकी पूरी साजिश रहेगी कि आपके बच्चों को बताना कि आप जो है ना, जो बच्चे समझ रहे हैं आप वो नहीं है, आप एक दलित शोषित समाज से आते हैं, तो उनको आपके अगेंस्ट उकसाना, उनको, उनको इस तरीके से मोटिवेट करना, कुछ ना कुछ बच्चे भी उस मानसिकता के होते हैं, आपको उकसा के आपके अगेंस्ट सेक्सुअल हरासमेंट तो एक नया हमने चीज़ उछलती देखी, लेकिन आपके अगेंस्ट बच्चों के फेक कंप्लेंट्स करवाने की ये टीचर अच्छा नहीं पढ़ाता, या ये टीचर टॉपिक पे नहीं रहता, या ये सेक्सुअली हमें, अगर मेल है तो सेक्सुअली हरास करता है, फीमेल है तो उसकी बहुत सारी कमियां निकाल देनी, लैंग्वेज समझ नहीं आती, अंग्रेजी नहीं आती, ये वो सारी चीज़ें, ये इनकी बहुत एक सोची समझी साजिश होती है हमारे खिलाफ करने की। और वो जो प्रोफेसर चंद्रशेखर के साथ हुआ, ये एक नए तरीके की चीज़ है जो पता नहीं अगर हम अभी नहीं बोले तो सर पता नहीं कितने कितनों की बलियां ऐसे चढ़ती जाएंगी। जी।
परेशान हो रही हैं आप या थक चुकी हैं या समाज से कुछ अपील करना चाहेंगे?
समाज से परेशान तो मैं ऑफ कोर्स कोई भी ऐसा इंसान जो अकेले अपने दम पे लड़ाई लड़ रहा हो, ऐसा नहीं होता कि नहीं होता। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि मेरे अंदर बहुत हिम्मत है। मैं कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि हाँ मैंने पीछे कुछ वक्त ऐसा रहा अभी दो तीन महीने, दो तीन हफ्ते पहले कि ज़रूर मेरी मेंटल कैपेसिटी ख़त्म हो गई थी। कुछ ऐसे हम दोस्त लोग चार पांच डिस्कोर्स डिस्कशन कर रहे थे जहाँ मैंने अपना आपा खो दिया, जहाँ मुझे ऐसा लगा कि नहीं अब बस, क्योंकि मैंने उस दौरान जिस दिन चार्जशीट जमा हुई मेरे केस में, आप सोचिए कि लोगों के केस ही दर्ज नहीं होते। दिल्ली यूनिवर्सिटी के सौ साल के इतिहास को अगर आप उठा के देख लें, सौ साल के इतिहास में पहली बार किसी प्रिंसिपल पे, ना कि सिर्फ principal registrar of Delhi university, दोनों पे S C S T act के अंदर एफ I R दर्ज हुई और प्रिंसिपल पे तो चार्जशीट भी जमा होगी। जब इतना बड़ा काम मैंने कर दिखाया तो सत्रह सितंबर को बहुजन समाज का ऐसा कोई भी नेता नहीं होगा, नेता in opposition, not I am talking about the party, जिसको मैंने मैसेज नहीं किया होगा, जिसको मैंने रिक्वेस्ट नहीं किया होगा कि अब इतना काम मैंने कर दिखाया, अब कम से कम सड़कों पे आके मेरी इतनी लड़ाई लड़ें कि इनको आप प्रोफेसर रतन लाल के एग्जाम्पल देख रहे हैं, इतने बड़े प्रोफेसर और इतने बड़े हिस्टोरियन और इतना इंटेलेक्चुअल इंसान जिस जो एक अकेला ही अपने आप में एक चलते फिरता डिस्कोर्स डिबेट है, उस इंसान की एक लाइन, एक टिप्पणी लिखने पे आपने उसको फटाफट रातों रात अरेस्ट किया। क्या किया था उस इंसान ने? कोई कम्युनल राइट हुए, कोई दंगे हुए? नहीं। लेकिन आप मानसिकता से इतने पीड़ित थे कि आपसे एक बहुजन, एक जैसे कहते हैं ना, पर्सनालिटी संभली नहीं, तो आपने उसको उठा के हिरासत में ले लिया। बट ये प्रिंसिपल और ये रजिस्ट्रार खुले आम घूम रहे हैं, खुलेआम दिल्ली विश्वविद्यालय में इंटरव्यू हो रहे हैं। ये अभी भी वो प्रिंसिपल चार्जशीट जमा होने के बावजूद जब आरोप साबित हो चुका है, अभी तक वो पोस्ट पे है, उसको सस्पेंड नहीं किया, उसको टर्मिनेट नहीं किया, रजिस्ट्रार को टर्मिनेट नहीं किया। तो मेरी अपने समाज से आप बताइए क्या अपील हो सकती है कि आकर मेरा साथ दें, सड़क पे मेरे साथ आए। इसीलिए समाज ने, मैंने नहीं, समाज ने अट्ठाईस तारीख को कल एक प्रोटेस्ट रखा है दिल्ली विश्वविद्यालय में, जिसके लिए जो मुझे भी पता लगा कि ये मेरे समाज ने मेरे लिए लिखा, कुछ ऐसे लोग जागरूक, जिसमें एडवोकेट महमूद प्राचा हैं, जिसमें भानु प्रताप जी हैं जो इनिशिएटिव ले रहे हैं, कोई बैनर नहीं है, ये बैनर फ्री प्रोटेस्ट है, जिसमें वो लोग इनिशिएटिव लेके आगे आ रहे हैं कि हमें अब ये लड़ाई को लड़ना है और हमारी एक डिमांड है यूनिवर्सिटी से कि इमीडिएट बेसिस पे दो दिन के टाइम के अंदर इन दोनों को सस्पेंड, टर्मिनेट किया जाए, not only suspend, terminate किया जाए और अरेस्ट किया जाए। जब इतना बड़ा आरोप उन पे साबित हो चुका है तो उनको टर्मिनेट किया जाए, क्योंकि वही प्रिंसिपल आप देखें दौलत राम कॉलेज में इंटरव्यू करवा रही है, तो आप सोचें कि वो किस किस का प्रेशर मोबिलाइज करेगी बचने के लिए और किस तरीके से वो अपने लोगों को लगाएगी और किस तरीके से सेटिंग होगी। और यही नहीं सर, अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी में इंटरव्यूज हो रहे हैं, मैं S C S T O B C के बैकलॉग की मांग कर रही हूँ। कल हमारी यूनिवर्सिटी में एस सी एस टी के ओबीसी के बैकलॉग की मांग हो रही है, जिस कैंडिडेट्स को आपने नाइनटीन सिक्सटी टू के बाद जो हमारा राइट था, जब आप एन एफ एस करते गए not found suitable कर करके कर करके आपने यू आर के कैंडिडेट्स को उन पर रख दिया, परमानेंट कर दिया, वो हमारा बैकलॉग काले कमेटी कहती है कि हजारों के हिसाब से बैकलॉग है, उसकी डिमांड है कि हमें वो बैकलॉग के
हमारे लोग जो पढ़े लिखे लोग हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटी में आए हैं, वो भी डरे सहमे रहते हैं।
ऑफ कोर्स रहते हैं डरे सहमे, क्योंकि सबको देखिए मैं उन पे आरोप नहीं लगा रही, लेकिन वो रहते हैं डरे सहमे। ये बुरा भी लगता है कि टीचिंग कम्युनिटी जो है उसको हर तरीके का फ्रीडम है, आप आके बोल सकते हैं, आप साथ खड़े हो सकते हैं। अगर आप अपनी यूनिटी दिखाएंगे, अगर आप एक मुट्ठी बन जाएंगे तो सामने वाला आपको हिला नहीं पाएगा। लेकिन आप इतनी ज़्यादा चमचा युग, वो एक किताब जो थी ना वो सच्ची बात होती है, आप इतनी ज़्यादा चमचागिरी करते हैं, आप इतनी ज़्यादा चमचागिरी दलाली में मसरूफ़ हो जाते हैं कि आप भूल जाते हैं कि हमारी अपनी सोसाइटी के लिए, अपने समाज के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है।
या आप अपना आत्मसम्मान भी खो देते हैं।
मैं बिल्कुल बिल्कुल अपनी डिग्निटी, अपना आत्मसम्मान खो देते हैं और आप चमचागिरी करते हैं। आप किसी आइडियोलॉजी के इतने मोहताज हो जाते हैं कि आप उस आइडियोलॉजी में, आ, मैं आपको अपने केस की एग्जांपल देती हूँ। मेरे केस में एक प्रोफेसर है, आप चाहें तो मैं नाम भी ले सकती हूँ क्योंकि मेरे पास पुख्ता सबूत है, लेकिन मैं नहीं लूँगी। वो प्रोफेसर मेरी प्रिंसिपल के साथ मिलके, अपने समाज के हैं, वो दलित प्रोफेसर हैं, एसोसिएट बन गए हैं शायद अभी, एक रिकॉग्नाइज्ड कॉलेज के प्रोफेसर हैं, वो डॉक्टर सविता रॉय के साथ मिलके, मेरे पास पुख्ता सबूत है इस चीज़ के, मैं कोई भी बात पूरी जिम्मेदारी से बोल रही हूँ। वो जाके पार्लियामेंट्री कमेटी के चेयरमैन को मैनेज करते हैं और मेरी वीडियोस दिखाते हैं। वो प्रोफेसर जाके एससी कमीशन तक पहुंचते हैं और मेरे खिलाफ, मेरे खिलाफ बोलते हैं वहाँ जाके कि आप इसका साथ मत दीजिए, और वो उस प्रिंसिपल का जो मनुवादी मानसिकता के प्रिंसिपल है उसका साथ देते हैं और मेरे खिलाफ साजिश करते हैं। इस हालत हद तक आप चमचागिरी करते हैं और गुलामी करते हैं, ये हाल।
सोचिए, ये डॉक्टर रितु हैं और ये कोई पहला मामला नहीं है। पायल तडवी, रोहित वेमुला तो सामने है जो सोशल मीडिया के दौर में आया है। रोहित वेमुला, पायल तडवी, डेल्टा मेघवाल, प्रोफेसर जम्मू कश्मीर के प्रोफेसर रतन लाल, डॉक्टर रितु। आप कल्पना कीजिए जब हमारे पास टीवी अखबार नहीं था, न जाने कितने रोहित कितने रितु को मारा गया होगा। मैं फिर कह रहा हूं, अब देश जातिवाद जो करता है, इस देश में अब जातिवाद जो है वो गांव में नहीं है, पावर सेंटर्स में, media, judiciary, college, university, bureaucracy और बिजनेस, इन जगहों पर आपके बच्चों को मारा जा रहा है, कभी मेरिट के नाम पर, कभी जाति के नाम पर। और ऐसा नहीं है कि यहाँ सिर्फ शेड्यूल कास्ट को मारा जा रहा है, यहाँ schedule caste, S C, S T, O B C, सबसे ज़्यादा यूनिटी आपको S C, S T, O B C minority की मिलेगी तो इन्हीं कॉलेज, यूनिवर्सिटी, ब्यूरोक्रेसी, जुडिशियरी और मीडिया में, क्योंकि जातिवाद को समझने के लिए पढ़ना लिखना जरूरी है। डॉक्टर रितु इस संघर्ष में जी रही हैं, इसको लड़ रही हैं। National Dastak की कोशिश है कि इस लड़ाई को आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि ये वर्चस्ववाद के खिलाफ समानता की लड़ाई है। मुझे उम्मीद है कि बहुजन समाज का जो पूरा इतिहास है, हमेशा से S C, S T, O B C minority के लोगों ने डेमोक्रेटिक तरीके से अपनी लड़ाई को लड़ा है। डॉक्टर रितु भी धैर्यपूर्वक संविधान के बदौलत, जुडिशियरी सिस्टम के बदौलत इस लड़ाई को लड़ेंगे।
एक हाँ। बात कहना चाहूँगी सर कि आप भी अपने माध्यम से जो ऑडियंस देखती है National Dastak को, मैं कहना चाहूँगी कि जिस तरीके से हिम्मत से मैं लड़ रही हूँ, आप साथ दें और कल इस प्रोटेस्ट में ज़रूर शामिल हों और ये प्रूव करके दिखाएं।
उस पर अभी हम लोग लाइव करेंगे।
जी जी, उस पर एक चीज़ प्रूव करके दिखाएं और आप भी प्लीज़ अपने माध्यम से ये चीज़ बताएं कि हमें काटने के लिए पैंतीस वो फोर्ज बच्चे थे, वो पूरे कॉलेज के रिकॉर्ड में नहीं है। मैं ये बताना चाहती हूँ अपने समाज को, पैंतीस फर्जी
सोचिए, 35 फर्जी बच्चों से दस्तखत करा के रितु जी को टर्मिनेट कर दिया गया,
खुद किए हैं दस्तखत, बच्चे ही नहीं है।
एफआईआर भी दर्ज हो गई। तो रितु की लड़ाई लंबी है, आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरा आशीष के साथ shambhu kumar singh, national Dastak, दिल्ली। नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।